So hello guys, welcome back to the channel again with one new tech video regarding the color fit pulse आज मैं यहाँ पे सिर्फ color fit pulse ही नहीं कहूंगा इसके साथ मैं और एक चीज इंक्लिट की है जो की है बोट की Bluetooth headphone वैसे तो आप कोई भी headphone यूज़ कर रहे हैं जैसे कि आपको पता होगा कि किसी भी smartwatch को यूज़ करने के लिए इसको as a Bluetooth के साथ connected करके रखने परती है अपने phone के साथ बट एक ही time पे कैसे आप अपने smartwatch को और एक Bluetooth headphone हो या फिर other कोई भी device हो लाइक दो चीज़ों को एक साथ अपने एक ही phone में कैसे connect करेंगे आज के इस वीडियो में मैं वह वह ही आप सो share करने वाला हूँ वीडियो अच्छे लगेगे तो like share और चैनल पे होंगे तब obviously subscribe कीज़ेगा कि इस डाइब से हम tech, unboxing, tutorials related धेट सारी वीडियों हमारे चैनल पे लाते रखते हैं तो चलिए without wasting of time देखते हैं कि कैसे आप इन दो gadgets को एक साथ Bluetooth connectivity के थुरू अपने phone में connect कर सकते हैं सो देख सकते हैं आपके सामने मैंने तीजनों चीजों को जो है रख दिया है and even जो है watch हमारी connection related issues की आप इसको कैसे connect कर सकते हैं even connected related अगर कोई issues आती है तो आप उसको कैसे solve कर सकते हैं वो सारी चीजे जो हैं हमने already share करके रख चुके हैं अपने चैनल पे बहुत सारे ऐसे वीडियोस मना चुका हूँ इसलिए मैं इसको connectivity related भी share नहीं कर रहा हूँ जस्ट मैं फिर से आपको यहां पर डारेक्ट जा करके देखिए इसे मैं unpair करता हूँ अपने watch को इसे unpair करने के बाद मैं अब दोनों चीज दिखाने वाला हूँ जैसे कि अभी मेरे यहां पर देखिए जो boat rockets की headphone है इसे मैं अभी switch off करकर करका हूँ ठीक है turn off है अब क्या करना है directly हमें यहां pair now पे click करना है and just is keywords जो code है इसको scan कर लेना है either directly आप manually जाकर सर्च करके भी इसको connect कर सकते हैं इनके connectivity related issue अगर कुछ होती है तो इसको रूपर मैंने और भी videos बना रखी है सब उसको आप check out कर सकते हैं link आपको descriptions and i buttons दोनों जगों पर भी मिल जाएंगे so इस time जो है अभी आपको थोड़ा सा wait करना परता है and देखे जैसे ही connectivity related हमारे notification आती है watch पर then हमें इसको क्लिक करना है start using पर क्लिक करना है and हमारे यहां पर watch को भी sign आ चुकी है color fit pulse connected हो चुकी है get start पर क्लिक करना है so one thing is solved कि हमारी watch विथ जो है watch जो हमारी connected हो चुकी है and यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको एक sign भी मिल जाएगी यहां पर top corner पर left side में की connectivity हो चुकी है तो इससे मैं फिलाल रखता हूँ side में ठीक है अब जो next हमारी work है वो है Bluetooth connections से related so सब सब first of one thing कि इसको आपको turn on करना है just middle वाले button को आपको थोड़े देर के लिए प्रेस करके रखना है and the blue light indications start हो जाएगी जिसका मतलब है कि आपका connection हो चुका है सीधे चले आना है आपको अपने phone के settings में board rockets पे search device में and इस पे आपको यहां पर click करना है and easily आप देख सकते हैं कि मैं और थोड़ा closely लाके दिखा दूँ कि यहां पर जो है हमारी board rockets जो है connected हो चुकी है हमारी device के साथ and 60% अभी वी charge remaining still है जो है functions जो है दोनों के दोनों work कर रही है एक ही साथ आप phone में अपने watch को and जो आपकी earphone है दोनों को एक साथ आप इसमें connect कर सकते हैं without any error and without any problem के इसको easily issues नहीं होगा जिस तरह से मैंने connectivity related दिखाई अगर connectivity related कुछ भी issue होड़ा है तो हमने videos बना करके रखे हुई है कि इसको कैसे आपको watch के साथ है सबको connect करना है so till now thanks for watching video so friends उमीद करता हूँ वीडियो आपको पशंद आई होगी and आपका जो connectivity related issues रहा होगा कि कैसे आप इसको connect करेंगे एक साथ so आपका shawl गुआ होगा and one more thing कि इस watch की and bluetooth जो कि मैं आभी use कर रहा हूँ so काफी अच्छी है and affordable price में long battery backup के साथ and good quality of sounds with noise cancellations included so आप इसको watch out check out कर सकते हैं जिसको मैंने link जो है नीचे discussions में दे रखी है वहाँ से अगर आप purchase कर सकते हैं so उससे हमारे चायल को भी थोड़ी profit हो जाएगी so till now thanks for watching videos stay tuned और हमारे चायल को subscribe कर सकते हैं ताकि आप कोई सीथरा text, unbox and tutorials related videos देखने को मिल सकती है